बॉर्णिंग अलोफ यू हम अपना यूलर फार्मूला करेंगे रूल करेंगे लियूर्नर्ड रूलर इसको उलर प्रनाउंस करते हैं लियूर्नर्ड उयलर अ स्विस्स मैथमेटिशन यह स्विस्स के रहने वाले थे इनका जनम 1707 में हुआ थो 1783 में इनकी दैथ हो गई थी एजिस की भी चिलेशन फाइंड आउट किया था जैसे एफ प्लस वी फेशिस प्लस वर्टिस इक्वल टू एजिस प्लस टू ठीक है यह जलेशन है फॉर्मूला दिया गया है इस फॉर्मूला इस टू फॉर एनी सिंपल कॉन्वेक्स पॉलिहेड्रन के लिए जैसे कि एग इस ना वेरिफाइड जूलर्स फॉर्मूला इस फॉर्मूला फॉर्मूला देखने वर्क आउट करता है यह नहीं तो देखें सॉल्यूशन में पॉलिहेड्रन क्यूबएड फेशिस कितने है इस एट एज इस ट्वेल टू एफ प्लस बी करते हैं इस एक्स प्लस एट कितन हो गया 14 मतलब यह दोनों equal आ रहे हैं यह भी 8 है 6 प्लस 2 कितना हो गया 8 ट्रेंगुलर प्रिजम में 5 फेशिस 6 वर्टिसेज 9 एज तो 5 फेशिस प्लस 6 वर्टिसेज 11 9 एज प्लस 2 11 प्रेमेड विट स्क्वाइर बेस 5 फेशिस 5 वर्टिसेज 8 एज इस 5 प्लस 5 तैन 8 प्लस 6 प्लस 8 14 12 प्लस 2 14 ठीक है तो देखें यह इसका मतलब क्या है कि यह जो फॉर्मुला है एफ प्लस वी इकुल टू यह बिल्कुल करक्त है तो देखो नीचे क्या है इस पॉसिबल तो हैव पॉलिहेडर्न विट इन गिवन नंबर फेशिस एपॉसिबल है पॉलिहेडर्न व और ट्रेंगुलर पिरामिट बन जाए एक लिए एक जामपल दिये गए है और एक जामपल देखो कैना पॉलिहेडर्न है तो ट्वंटी एज़िस एंद 15 वर्टिस क्या को यह ऐसा पॉलिहेडर्न है जिसके 10 फेस बीस एज़िस और 15 वर्टिस वर्टिस हो तो आप रखती ज प्लस टू एक इतना दिरख है 20 प्लस 22 तो यानि पॉसिबल नहीं है अगर यह इक्वल नहीं आ रहा तो सचा पॉलिहेडर्न इस नौट पॉसिबल ठीक है जामपल फाइवा पॉलिहेडर्न है फाइज फेस नाइन एजिस हाओ मैनी वर्टिस देखो आपको वर्टिस बताने कितने होंगे फ प्लस वी इक्वल टू ए प्लस टू तो एफ की वैल्यू रख दें वी ऐसे ही छोड़ दो 9 प्लस 2 तो देखो 11-5 की आगया 6 यानि 6 वर्टिस है जो भी पॉलिहेडर्न है तो ऐसे ही आपको एजामपल सिए गए हैं सौल करते वे दिखाएगे कि कैसे किया ग करें